नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो राहु ग्रह के ऊपर में आधारित है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि राहु ग्रह के कुछ उपाय के बारे में, जिस उपाय को करने से अगर आपके जन्म कुंडली में राहु का प्रभाव निगेटिव यानी कि नकारात्मक है, अगर राहु आपके कुंडली में गलत जगह पर बैठा हुआ है और अगर वहाँ से वो आपको अशुभ फल प्रदान कर रहा है, तो किस उपाय के माध्यम से इस समस्या से बाहर निकलने में आप सक्षम हो सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद इस उपाय को बड़े ही ध्यान से सुनना है। मित्रों, जिस व्यक्ति के कुंडली में राहु अशुभ यानी कि निगेटिव होता है, उस व्यक्ति के जीवन में राहु ग्रह बहुत बुरा बुरा काम कर देता है। जैसे वह व्यक्ति जो होता है उसका स्वभाव मक्कारी वाला हो जाता है, वह व्यक्ति झूठ बोलता है, वो बेवजह में लोगों के मन में भय उत्पन्न करना शुरू कर देता है। उसकी बातें जो होती है वो सत्य बहुत कम होती है। राहु के कार्यकाल में उस व्यक्ति के ऊपर में कोई कलंक लग जाता है, कोई लांछन लग जाता है, जो कि उसके छवि को बिगाड़ देता है। समाज में जो उस व्यक्ति की इज्जत होती है, जो प्रतिष्ठा होता है, जो मान सम्मान होता है, उसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमी हो जाता है और वह व्यक्ति मानसिक रूप से बहुत टूट जाता है। लेकिन इसके अलावा इस राहु ग्रह के प्रभाव में जो व्यक्ति होता है उसके वाणी में बहुत कठोरता होती है, उसके वाणी में मधुरता बिल्कुल भी नहीं होती है। ऐसा लगेगा आपको कि वह व्यक्ति जो बोल रहा है उसके वाणी में किसी गाली का वास हो गया। अगर वो आपसे अच्छे से बात भी करता है फिर भी उसकी जो बातें हैं वो आपको गाली के समान लगना शुरू हो जाएगा। राहु के प्रभाव में व्यक्ति छल कपट करना शुरू कर देता है, नशे में आ जाता है और अपने संगति को पूरा बिगाड़ लेता है। ऐसा व्यक्ति अपने जिम्मेदारी से भटक जाता है और किसी भी इंसान का विश्वास पात्र नहीं रहता है। और भी बहुत बातें हैं जो राहु के अशुभ काल में व्यक्ति के ऊपर में लागू हो जाता है, परंतु कुछ उपाय है, अगर आप उपाय करते हैं तो समस्या कम होगी या फिर बिल्कुल भी नहीं होगी। पहला उपाय है कि जब भी राहु का प्रभाव आप पर होना शुरू हो जाए तो आपको गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए। अगर आप ये करते हैं तो इस उपाय से राहु का प्रभाव बहुत कम हो जाएगा और जो निगेटिव बातें होगी वो कम होना शुरू हो जाएगा। राहु के समय में आपको करना क्या है कि आपको काला कपड़ा, खट्टा फल, तिल का तेल, गुड़, सरसों का तेल, इन वस्तुओं का दान कर देना है। अगर आप ये करते हैं तो ये उपाय भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। और आप प्रयास करें कि झूठ बहुत कम से कम बोलें। जो व्यक्ति झूठ बोलने वाला हो उसके संगति से दूर रहें, जो व्यक्ति छल कपट करने वाला हो उसके संगति से दूर रहें, अन्यथा परेशानी आपके लिए बढ़ जाएगी।
और फिर समस्या से बाहर निकलने में आपको परेशानी का सामना करना होगा। मित्रों, राहु के समय में आप गोभी, मटर, राजमा, पनीर, इन चीज़ों का सेवन रात्रि के समय में बिल्कुल भी ना करें और अगर संभव हो तो दिन में भी आप कम से कम खाएं, वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अगला उपाय क्या है कि जब भी राहु का प्रकोप होना शुरू हो जाए तो आप राहु शांति का अनुष्ठान करवाएं। राहु का जो मंत्र है उस मंत्र का जप करवाएं, इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और अगला उपाय है कि आपको रविवार के दिन भैरव जी जो हैं, भगवान भैरव, आपको उनका दर्शन करना है। और करना कब है? वो दोपहर में करना है, यानी कि रविवार के दिन दोपहर में आपको भगवान भैरव जी का दर्शन करना है। ये उपाय भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा और अगर आप ये करते हैं तो आपके जीवन में जो राहु का दुष्प्रभाव है वो कहीं ना कहीं कम होना शुरू हो जाएगा, जो परेशानियां हैं वो कम होनी शुरू हो जाएगी और समय का साथ, भाग्य का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, Yt Purushottam को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है, वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।